Nitish Kumar को इंडी अलायंस से ऑफर मिला था, ये बड़ा दावा किया गया है। जेडीयू की तरफ से पीएम पद का ऑफर nitish kumar को मिला था। मुख्य प्रवक्ता kc tyagi ने यह बड़ा दावा किया है, nda के साथ नीतीश रहेंगे। त्यागी ने यह भी कहा है कि पीएम पद का भले ही हमें ऑफर मिला, हमने उस ऑफर को ठुकराया और हम nda के साथ मजबूती से खड़े रहेंगे, पांच साल तक nda के साथ रहेंगे, ये kc tyagi ने कहा है। nitish kumar ने ऑफर को ठुकरा दिया है। तो देखिए, जब nitish kumar जब संसद के सेंट्रल हॉल में जब प्रधानमंत्री के तौर पर समर्थन भी कर रहे थे, उस वक्त भी आ, कहा कि हम साथ में रहेंगे। पहले आपको kc tyagi का बयान सुनाते हैं।
हम ऐसी किसी अफवाहों को अब विराम देते हैं। अब हम nda में हैं, nda में रहेंगे, इसको मजबूत करेंगे। कल नीतीश जी ने भी इस तरह का वक्तव्य दिया है। हाँ, ये सच है कि नीतीश जी को प्रधानमंत्री पद का ऑफर किया गया था, जिसे हम लोगों ने रिजेक्ट कर दिया।
एक बड़ा दावा जो है वो kc tyagi की तरफ से किया गया है कि इंडिया की तरफ से पीएम पद का ऑफर आया nitish kumar के लिए, लेकिन nitish kumar ने उससे ठुकरा दिया। साथ ही मुख्य प्रवक्ता kc tyagi ने यह भी दावा किया है कि nda के साथ हम मजबूती के साथ खड़े रहेंगे, क्योंकि देखिए रिजल्ट सामने आने के साथ ही कई जो चर्चाएं थी वो चलने लगी थी और जाहिर सी बात है कि किंग मेकर की भूमिका में एक बार फिर से nitish kumar उभर करके आए हैं। अमितेश हमारे साथ News18 संवाददाता जुड़े हैं। अमितेश, एक बड़ा दावा जो है वो जेडीयू की तरफ से kc tyagi ये कर रहे हैं कि पीएम पद का ऑफर हमें आया था, nitish kumar ने उसे ठुकराया और हम nda के साथ मजबूती के साथ खड़े रहेंगे, यानी कि जोड़ तोड़ की कोशिश हुई।
जी हाँ, बिल्कुल, जो सोर्सेज के हवाले से खबर आ भी रही थी कि चुनाव परिणाम आने के तुरंत बाद ऑफर किया गया था, चाहे टीडीपी के ऊपर डोरे डाले गए थे उसे साधने की कोशिश की गई थी, दूसरी तरफ जेडीयू को भी साधने की कोशिश की गई थी और यही कारण रहा कि कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई थी। तेजस्वी यादव, nitish kumar एक फ्लाइट में जब दिल्ली आए उस वक्त भी जो तस्वीरें वायरल हुई उसको लेकर भी कयास लगाए जाने लगे थे और ये कहा जाने लगा था कि क्या कुछ गड़बड़ है, लेकिन उसके बाद साफ किया गया जेडीयू के नेताओं की तरफ से, उस समय भी kc tyagi, sanjay jha हों या फिर दूसरे और नेताओं की तरफ से साफ किया गया कि हर हाल में हम साथ रहेंगे, nda के साथ रहेंगे। कल मुख्यमंत्री nitish kumar ने भी जिस तरह से सबके सामने कल सेंट्रल हॉल में अपनी बातों को रखते हुए कहा कि हर हाल में हम narendra modi के साथ हैं और प्रधानमंत्री के साथ ही रहेंगे, nda के साथ रहेंगे, उसके बाद किसी भी तरह की कोई अब गुंजाइश नहीं बच जाती है किसी दूसरे अटकलों की। लेकिन kc tyagi ने उसी बात को आगे बढ़ाते हुए अब खुलासा किया है कि इस तरह का ऑफर दिया, दिया गया था चुनाव परिणाम आने के बाद। तो निश्चित रूप से ये बड़ी बात है कि nitish kumar को प्रधानमंत्री पद का ऑफर दिया गया था, ये जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता की तरफ से कहा जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर बात करें तो जो कन्वीनर का पद था उसको लेकर भी कितनी खींचतान हुई थी और आखिर आखिर में जब जाकर के उनको कन्वीनर के पद देने की बात हुई तो nitish kumar ने इनकार किया था, जो इंडिया अलायंस था उसकी बात मैं कर रहा हूं। तो निश्चित रूप से ये दिखाने की कोशिश है kc tyagi की तरफ से बीजे जेडीयू के नेताओं की तरफ से कि नीतीश कुमार का इंपॉर्टेंस है और इस कदर इंपॉर्टेंस है कि दूसरे ब्लॉक जो इंडिया ब्लॉक विपक्षी गठबंधन है उसकी तरफ से सबसे टॉप पद को लेकर भी ऑफर किया जा रहा था, उसके बावजूद भी नीतीश कुमार अपने जगह से नहीं हिले हैं, अपने बात पर कायम हैं। और जो प्री पोल अलायंस था bjp के साथ उन्नीस सौ छियानवे से रिश्ता रहा है, भले ही दो बार आरजेडी के साथ जाकर उन्होंने सरकार बनाई है, लेकिन जो उन्नीस सौ छियानवे से रिश्ता रहा है समता पार्टी का फिर जेडीयू का, उस रिश्ते को ध्यान में रखते हुए और अभी दो हज़ार चौबीस में प्री पोल अलायंस को ध्यान में रखते हुए हर हाल में नीतीश कुमार nda के साथ रहेंगे, इसी पर जोर दे रहे हैं kc Tyagi.
जी चलिए बिल्कुल अमितेश आपके पास आएंगे। आनंद अमृतराज भी News18 संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आनंद, नीतीश कुमार का कद कितना बड़ा हो जाता है इस लोकसभा चुनाव में भी ये समझ में आता है, और kc Tyagi ने तो बड़ा दावा कर दिया कि पीएम पद का जो ऑफर है वो हमें दिया गया, लेकिन हमने ठुकरा दिया कि हम भाई साथ रहेंगे nda के साथ और मजबूती के साथ खड़े रहेंगे। nda खेमे से और क्या खबर, जेडीयू खेमे से क्या खबर है आपके पास?
देखिए राहुल, राजनीति में टाइमिंग पर कोई बयान का बेहद खास महत्व हो जाता है और इस वक्त टाइमिंग देखिए, जब यह देश में फिर से nda की सरकार बनने जा रही है और कल ही नीतीश कुमार ने पूरी मजबूती से ये दावा किया था कि प्रधानमंत्री के साथ वो nda के साथ पूरी मजबूती से खड़े हैं और प्रधानमंत्री को उन्होंने आश्वासन दिया था कि आप काम कीजिए, पूरी ताकत से हम आपके साथ हैं और खड़े हैं। इसी बीच में kc Tyagi का ये बयान, यानी कि ये बयान साफ साफ दर्शाता है कि जेडीयू को अभी तक इस बात का मलाल है कि जब इंडिया गठबंधन की नींव पड़ी थी उसके सूत्रधार नीतीश कुमार थे और उस वक्त जब इन्हें कन्वेनर बनाने की बात हो रही थी तो इंडिया गठबंधन के तमाम नेताओं ने एक तरीके से दबे स्वर में ही लेकिन इनका विरोध किया था, जिसके बाद इंडिया गठबंधन से नीतीश कुमार हट गए और आज kc Tyagi ने यह बयान से साफ कर दिया कि नीतीश कुमार का कद आपके लिए, उनकी अहमियत इंडिया गठबंधन के लिए भले ही कुछ न रही हो, लेकिन आज nda के सरकार बनाने में, तीसरी बार सरकार बनाने में नीतीश कुमार की भूमिका क्या थी और नीतीश कुमार किस कद के नेता थे। बयान का जो टाइमिंग है वो बेहद महत्वपूर्ण है। kc Tyagi जेडीयू के बड़े नेता हैं और कोई भी बयान देते हैं इसका अर्थ समझिए कि कहीं ना कहीं ऊपर से उन्हें निर्देश मिला है जिसके बाद ही इस तरह का बयान देते हैं। kc Tyagi का ये बयान देना कि प्रधानमंत्री पद तक का ऑफर मिल गया, इसका मतलब साफ है कि kc Tyagi ने इस बयान से साफ कर दिया कि हमें उस तरफ आने के लिए किस लेवल पे ऑफर मिला है। यानी इसका एक अर्थ और भी निकाला जा सकता है कि nda को भी एक मैसेज देने की कोशिश की गई है कि नीतीश कुमार का कद क्या है और उन्होंने प्रधानमंत्री का पद एक तरीके से ठुकराया है। तो हो सकता है इसके पीछे एक वजह यह भी माना जा सकता है कि जब तीसरी बार nda की सरकार बनेगी तो उस मंत्रिमंडल में जेडीयू की अहमियत को देखते हुए मंत्रिमंडल में जगह मिले, अच्छे विभाग मिले ताकि बिहार का विकास हो। बिल्कुल साफ है राहुल कि kc Tyagi ने जो बयान दिया उसकी बहुत बड़ी रणनीतिक वजह भी हो सकती है और टाइमिंग का जो खेल माना जाता है राजनीति में कि समय के हिसाब से किसी बयान का अर्थ निकाला जाता है, तो हमारे हिसाब से अगर जेडीयू के नेता ने इस तरह का बयान दिया है तो उन्होंने इंडिया गठबंधन को न सिर्फ आईना दिखाया है बल्कि nda को भी ये मैसेज देने की कोशिश की है, खासकर bjp को, कि हमारे नेता का कद क्या है और आने वाले समय में जब भी आप कोई बड़ा फैसला लें उसमें नीतीश कुमार की अहमियत को देखते हुए ही फैसला लिया जाए।
हम्म।
तो ये अब कल मंत्रिमंडल का गठन होना है और उस मंत्रिमंडल में जेडीयू को कितनी सीट मिलेगी, क्या कुछ मिलेगी, बहुत कुछ तस्वीर अभी साफ नहीं हो पाई है। लेकिन दूसरी तरफ kc tyagi के इस बयान के बाद ये तो साफ है कि नीतीश कुमार की अहमियत को जेडीयू ने एक बार फिर से उस लेवल पर ले जाने की कोशिश की है कि जब भी मंत्रिमंडल का गठन हो, nda खासकर bjp इस बात को याद रखे कि नीतीश कुमार ने किस पद को ठुकराया है।
जी चलिए बिल्कुल आनंद आपके पास आएंगे, अमितेश के पास एक बार फिर से वापस लौटते हैं।
अगर kc tyagi के बयान में दम है तो केसी।
अमितेश, भले ही नीतीश कुमार सेंट्रल हॉल में दावा कर रहे थे कि अब nda के साथ है और nda के साथ मजबूती के साथ हम खड़े रहेंगे, लेकिन क्या थोड़ा डर या फिर कह सकते हैं कि थोड़ी धड़कनें तेज bjp की भी होगी कि जिस तरीके से ए, इंडिया अलायंस की तरफ से, उस ब्लॉक की तरफ से जोड़ तोड़ की कोशिश की गई और ऐसे में नीतीश कुमार को सम्मान दिया जाए, नीतीश कुमार की बातों को माना जाए और इसके लिए bjp को तैयार रहना चाहिए।
देखिए, bjp का जो आलाकमान है इस बात को बखूबी समझता है। चुनाव परिणाम आने के बाद उसको पता है 2014 में अपने दम पर 280 के पार सीटें मिली थी और 300 के पार मिली थी 2019 में। इस बार 240 सीटें bjp को मिली है, जो कि बहुमत से दूर है। और chandrababu naidu, nitish kumar दोनों की भूमिका बहुत ज्यादा है इस बार गठबंधन की सरकार में, nda की सरकार में। इसलिए bjp आलाकमान इस बात को समझता है, ये मोदी सरकार अकेले नहीं है, bjp की सरकार अकेले नहीं है, ये nda की सरकार है। और आपने लगातार जो तमाम नेताओं के बयानों में चुनाव परिणाम आने के बाद देखा होगा bjp की तरफ से किस तरह से सबको साथ लेकर चलने की बात हो रही है, चाहे chandrababu naidu की तारीफ हो रही है, nitish kumar की भी प्रशंसा हो रही है, नीतीश बाबू के नेतृत्व में बिहार जो विकास कर रहा है, इस तरह की बात कही जा रही है प्रधानमंत्री की तरफ।
जी चलिए बिल्कुल अमितेश, तो इस kc tyagi के दावे के साथ, बयान के साथ जाहिर सी बात है कि और भी सियासी प्रतिक्रियाएं जो है वो सामने आएगी। इस पूरी हलचल पर नजर बना के रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया इस अपडेट के लिए आनंद अमृता राज, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस अपडेट के लिए।